Thank you Jesus, hallelujah. प्रभु यीशु मसीह में मेरे सब बहन भाइयों को जय मसीह की। आप सबका स्वागत है जीवित परमेश्वर की जीवित हजूरी में, जिसमें आकर आपका जीवन कभी भी एक समान नहीं रहता। आज की हमारी इस वीडियो में हम परमेश्वर के पवित्र वचनों को मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से पढ़ेंगे। ये पवित्र वचन परमेश्वर के दास प्रेरित ankur narula जी के द्वारा लिखे गए हैं। इन पवित्र वचनों में पवित्र बाइबल के गहरे भेदों को पवित्र आत्मा की अगुवाई के साथ बताया गया है। और हमारा ये विश्वास है कि जब आप इन पवित्र वचनों को सुनेंगे और इन्हें अपने जीवन में अप्लाई करेंगे, इनके अनुसार अपने जीवन को व्यतीत करेंगे, तो सचमुच आप अपनी आशीषों को, अपनी गवाही को अपने जीवन में रिसीव करेंगे। तो पूरे विश्वास के साथ इन पवित्र वचनों को पूरा सुने। Aaj ka Vachan, झूठे लोगों से बचकर रहें। जैसा कि हम परमेश्वर के पवित्र वचन मत्ती 24 अध्याय उसके 11 और 12 वचन को पढ़ते हैं तो लिखा है, बहुत से झूठे भविष्यद्वक्ता उठ खड़े होंगे और बहुतों को भरमाएंगे और अधर्म के बढ़ने से बहुतों का प्रेम ठंडा हो जाएगा। मेरे प्रियो, पवित्र बाइबल बताती है कि अंत के दिनों में सारे संसार में अंधेरा बढ़ जाएगा। इसलिए याद रखें, जिस दुनिया में हम रहते हैं ये एक नकली है और जैसे जैसे समय आगे बढ़ता जा रहा है ये दुनिया और ज़्यादा नकली होती जा रही है और ज़्यादा भ्रष्ट होती जा रही है। जब हम पवित्र बाइबल में पहला राजा 13 अध्याय में पढ़ते हैं तो लिखा है कि एक जवान नबी को परमेश्वर ने कहा, बेतेल में जाकर यारोबाम से बोल कि उसने पाप किया है, इसलिए मैं उसके घराने को खत्म कर दूंगा और तू रास्ते में ना तो पानी पिएगा और ना खाना खाएगा, और जैसे ही तू राजा को ये बात बता देगा तो वापस आ जाना, और जिस रास्ते से तू जाएगा उस रास्ते से वापस ना आना। फिर जब वह जवान नबी राजा को ये संदेश देकर वापस आने लगा तो राजा ने उस पर गुस्सा किया और हाथ उठाकर कहा, इसको पकड़ लो। और ये कहते ही उसका हाथ वही खड़ा का खड़ा रह गया और उसको लकवा हो गया।
इसके बाद उस राजा को यकीन हो गया कि ये कोई परमेश्वर की तरफ से भेजा हुआ दास है। फिर जब वह जवान नबी वहां से वापस जा रहा था तो उसे रास्ते में एक बूढ़ा नबी मिला, जो उसके पास आकर कहने लगा कि मुझे परमेश्वर ने तेरे लिए ये संदेश दिया है कि तू मेरे घर चलकर खाना खाए। और वह जवान नबी दुविधा में पड़ गया और उसने उसके घर जाकर उसके साथ खाना खाया। तभी उसी बूढ़े नबी के पास परमेश्वर का ये वचन पहुंचा कि तुमने मेरी आज्ञा को तोड़ा है, इसलिए अब तुम जीवित नहीं रहोगे। फिर जब वह जवान नबी वहां से आगे को वापस जा रहा था तो रास्ते में एक शेर ने उसे मार डाला। और फिर जब वहां बूढ़ा नबी आकर देखता है तो क्या देखता है कि ना तो शेर ने उस नबी को खाया और ना ही उसके गधे को फाड़ खाया। सिर्फ जवान नबी मरा पड़ा है और गधा उसके पास खड़ा है, क्योंकि शेर जब भी शिकार करता है तो खाने के लिए ही करता है। अगर हम पहला राजा तेरह अध्याय की उनतीस आयत को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है कि वह बूढ़ा नबी उस जवान नबी के लिए छाती पीट पीट कर रोने लग गया, जबकि उसने ही झूठ बोलकर उसको परमेश्वर की आज्ञा तोड़ने के लिए उकसाया था। जब वहां पर उसको जो लोग देख रहे होंगे वह सोच रहे होंगे कि ये उसके लिए कितना दुखी है, पर उनको ये नहीं पता कि यही तो इसका हत्यारा है। मेरे प्रियो, आप एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जिसमें आपका ध्यान वचन से कोई भी भटका सकता है। जब तक आपकी आंखें, आपका दिमाग पूरी रीति से वचनों पर लगा हुआ नहीं है। इसलिए आपको चौकस रहना है कि आप किन लोगों से मिलते हैं, आपके दोस्त कैसे हैं, आपके रिश्तेदार कैसे हैं और आपसे कैसी बातें करते हैं। अगर वो ऐसी बातें कहते हैं जिससे आपका विश्वास कम हो रहा है तो वो आपको भटकाने के लिए है। इसलिए आप चौकस रहें और परमेश्वर के वचन के अनुसार और अपने अगुवे की आवाज के अनुसार चलें। आमीन। पवित्र वचनों के अनुसार प्रार्थना। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। परमेश्वर, मैं ये प्रार्थना करती हूँ कि आप मुझे आत्माओं की परख करने का वरदान दीजिए, ताकि मैं झूठे लोगों से बच सकूं और आपकी आवाज़ को पहचान सकूं और उसके अनुसार अपना जीवन व्यतीत कर सकूं। प्रभु यीशु मसीह के पवित्र और सामर्थ्य नाम में हम मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।
आज के इन पवित्र वचनों के पढ़े और सुने जाने के द्वारा और इन पर मनन करने के द्वारा परमेश्वर आप सबको बहुतायत से आशीषित करे। सबको जय मसीह की। God bless you all.